आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही यूनिक रेसिपी। आज हम पोहा और sabudana का इस्तेमाल करते हुए बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनाएंगे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ लिया है एक चौथाई कप sabudana. sabudana इजीली किसी भी किराना स्टोर पर मिल जाता है। वही sabudana है जिसे हम व्रत वगैरह में इस्तेमाल करते हैं। इसे आपको दो घंटे पहले पानी में भिगो देना है ताकि इसे ये अच्छी तरह फूल जाए। बस भिगोते समय ध्यान रखें, बर्तन में जब आप इसे डालें तो जिस लेवल तक sabudana है उस लेवल से एक दो सेंटीमीटर ऊपर तक पानी डालें बस। और दो घंटे बाद ये इस तरीके से फूल कर तैयार हो जाएगा। देखिए sabudana अच्छी तरह फूल चुका है। और अब यहाँ पर ये मैंने लिया है आधा कप पोहा। पोहा को एक बाउल में डालकर अच्छे तरीके से दो तीन बार धो लें और फिर इसमें दो चम्मच पानी डालकर दस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें। और दस मिनट बाद ये पोहा कुछ इस तरीके से फूल कर तैयार हो जाएगा। ये देखिए मैंने इसे पहले से ही तैयार करके रखा हुआ है। पोहा अच्छे तरीके से फूल चुका है। मैंने इसे धोकर और दो चम्मच पानी डालकर ऐसे ही छोड़ दिया था तो ये एकदम सॉफ्ट हो चुका है। पोहा और sabudana दोनों चीज़ें पहले से ही मैंने भिगोकर तैयार करके रखी हुई हैं। तो यहाँ पर ये जो सॉफ्ट पोहा है हमारे पास, इसे हम एक बड़े बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो ये हमने बोल में पोहा को डाल दिया है और अब हम इसे हाथों से अच्छे तरीके से इस तरह मैश करेंगे। फूला हुआ पोहा है तो इजीली हाथों से ऐसे मैश हो जाएगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा ऐसे मैश करने के बाद अब ये मैंने लिया है sabudana, जो कि हमने पहले से भिगो के रखा हुआ था। तो ये sabudana भी मैंने इसमें डाल दिया है। और अब मैं इसमें डालूंगी बारीक कटी हुई शिमला मिर्च। एक चौथाई कप बारीक कटी हुई शिमला मिर्च डाली है। एक चौथाई कप बारीक कटा हुआ प्याज डाला है। दो चम्मच बारीक कटे हुए टमाटर डाले हैं। दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, दस पंद्रह कड़ी पत्ते जिन्हें बारीक कट करके डाला है। और साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ हरा धनिया। सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। सब्जियाँ इसमें आप अपने पसंद के अनुसार और भी कोई डालना चाहें तो डाल सकते हैं, या इसमें से किसी सब्जी को स्किप करना चाहें तो कर सकते हैं। नाश्ता को बहुत ही क्रिस्पी बनाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच चावल का आटा। अगर आपके पास चावल का आटा ना हो तो आप इसमें दो चम्मच बेसन या अरारोट डालें। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाला है। आधा चम्मच डाला है लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच इसमें डाला है चाट मसाला। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा नींबू का रस। आप चाहें तो इसकी जगह आमचूर पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
अब इसमें डालें आधा चम्मच नमक। मसाले इसमें आप अपने स्वाद अनुसार थोड़े कम या ज़्यादा कर सकते हैं। सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लें और बस अब आपको क्या करना है, हाथों से इस तरीके से दबा दबा कर इसका डो तैयार करना है। जब हाथों से आप इसे दबाएंगे ना तो ये एक डो फॉर्म में आ जाएगा। ये देखिए इसका डो तैयार हो चुका है। इसी तरीके का डो हमें तैयार करना है। तो बस अब हम क्या करेंगे, अपने हाथों पर थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे, हाथों को चिकना कर लेंगे और इस डो में से थोड़ा सा डो लेंगे और इस तरीके से हाथों के बीच में रखकर इसे गोल गोल शेप देंगे। देखिए पहले गोल गोल बॉल तैयार करें, फिर इसे हाथों से चपटा कर दें और इसके किनारे इस तरह चिकने कर दें। बस इसे रख देते हैं अलग। साइज़ मैंने बहुत ज़्यादा बड़ा और बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बनाया है, मीडियम साइज़ बनाया है। और इसी तरीके से आप सारा नाश्ता बनाकर तैयार कर लें। तो अब हम इसे शैलो फ्राई करेंगे। तो यहाँ पैन में ऑयल मैंने पहले ही गर्म करने रख दिया था और इसमें मैं ये नाश्ता रख रही हूँ। गैस का फ्लेम भी आपको मीडियम रखना है। एक बार में जितने पीस पैन में आ जाएं उतने आप इसमें रख दें। अब एक डेढ़ मिनट तक एक तरफ से सिकने दें, उसके बाद आप इन्हें पलट दें। ये देखिए नीचे से कलर हल्का हल्का सा चेंज हो चुका है। अब दूसरी तरफ से भी एक डेढ़ मिनट तक सिकने दें और इसी तरह अलट पलट कर अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक हम इन्हें सेक कर तैयार करेंगे। ये देखिए नाश्ता बहुत ही बढ़िया तरीके से सिक कर तैयार हो रहा है। बस ध्यान रखें कि गैस का फ्लेम लो ना रखें और हाई भी ना रखें, मीडियम फ्लेम पर इन्हें आपको फ्राई करना है। ये देखिए नाश्ता बहुत ही बढ़िया तैयार हो चुका है। तो बस इसे निकाल लेते हैं। अब सारे पीसेस आपको इसी तरीके से तैयार कर लेने हैं। अब इस टेस्टी पोहा और sabudana के नाश्ता को आप चाहें तो सॉस या फिर चटनी के साथ सर्व कीजिए। नाश्ता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। आप अपने घर में इसे आसानी से बना सकते हैं। जब भी आपका मन करे कुछ चटपटा, टेस्टी और यूनिक खाने का तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अब मैं इसे तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए बाहर से बहुत ही क्रिस्पी है, अंदर से हल्का सा सॉफ्ट है। रेसिपी पसंद आई तो लाइक, कमेंट, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।